जो अनलॉक टू प्रारंभ हुआ है, इसमें सभी चीज़ें वही रखी गई हैं जो भारत सरकार का निर्देश है जो गाइडलाइंस होम मिनिस्ट्री से आई हैं। केवल एक एडिशनल रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है और हम लोगों ने उसका आज कुछ जगह एडवर्टीज़मेंट आया है। और मैं उसको बता देता हूँ, एक बार पढ़ भी देता हूँ कि सभी शॉपिंग मॉल, दुकान, सार्वजनिक वाहन जैसे बस, टैक्सी, ऑटो, इसमें परिचालन कर्मियों, चालकों, ग्राहकों और सवारियों, इन सभी के द्वारा मास्क का प्रयोग अनिवार्य किया गया है तथा संबंधित प्रतिष्ठान, वाहन के मालिक एवं कर्मियों, चालकों के लिए यह भी आवश्यक किया गया है कि वे बिना मास्क वालों को प्रवेश न दें। यदि जिला प्रशासन या पुलिस द्वारा जांच के क्रम में इसका उल्लंघन पाया जाएगा तो वो लोग आदेश पारित कर इस आदेश के उल्लंघन के लिए जो भी दोषी शॉपिंग मॉल, दुकान, व्यावसायिक प्रतिष्ठान अथवा वाहन के जो भी ये चल रहे हैं उनको ये बंद कराया जा सकता है। उसके लिए जिला पदाधिकारियों को अधिकृत कर दिया गया है और पदाधिकारियों को। तो इसके लिए मैं भी अनुरोध करूंगा आप लोगों से कि इसको थोड़ा सा हाईलाइट करने की आवश्यकता है, थोड़ा लोगों को एजुकेट करने की भी आवश्यकता है और ये एक इन्फोर्समेंट मेजर भी ये एडिशनल रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है और इससे सभी लोग सुरक्षित रहेंगे। इसके अलावा रूटीन में दो फिगर्स मैं आपको खाली बता देता हूँ कि जो राशन कार्ड वितरण का भी कार्य चल रहा है और बनने का, जो राशन कार्ड विहीन परिवार हैं उसको लेके कल माननीय मुख्यमंत्री ने भी समीक्षा की थी उसकी मुख्य सचिव के साथ, और उसमें भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि 15 जुलाई तक जो भी राशन कार्ड बनने हैं, राशन कार्ड विहीन परिवारों के जो चिन्हित हुए हैं अभी, उनको बना दिया जाए। अभी तक बाईस लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ सत्तर राशन कार्ड जनरेट हो चुके हैं और वितरण जो हुआ है वो चार लाख उनहत्तर हज़ार एक सौ आठ इतने राशन कार्ड का वितरण भी कर दिया गया है। और जो रोजगार सृजन प्राथमिकता के आधार पर विभिन्न विभाग इसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, चार लाख अठहत्तर हज़ार से कुछ अधिक स्कीम्स में लॉकडाउन के बाद से नौ करोड़ तेईस लाख से ज़्यादा मानव दिवसों का भी सृजन किया जा चुका है इसमें। और राशन कार्ड के बारे में जो अभी घोषणा हुई है केंद्र सरकार की भी तरफ से कि जो नवंबर तक मिलेगा, तो सरकार का प्रयास है कि जो राशन कार्ड विहीन परिवार हैं इनको शीघ्र 15 जुलाई तक सभी को राशन कार्ड मिल जाए ताकि ये लोग भी लाभ उठा पाएँ। इसके लिए विभाग को निर्देश दिए गए हैं।